जय हिंद दोस्तों, मैं APS आपका स्वागत करता हूं हमारे चैनल स्टडी विद मोटिवेशन में। तो दोस्तों, आखिरकार Allahabad High Court की तरफ से Stage 2 की जो तिथि है उनको घोषित करना शुरू कर दिया गया है। तो उसकी उसी चरण में दोस्तों सबसे पहले ड्राइवर की Stage 2 की तिथि को घोषित किया गया है। उसके बाद दोस्तों Stenographer का नंबर आएगा, फिर ग्रुप सी और डी। तो इनकी दोस्तों जो नोटिस है एग्ज़ाम की वो कभी भी जारी की जा सकती है। दो तीन दिन के अंदर जो भी एग्ज़ाम आपके Stage 2 के हैं, Stenographer, ग्रुप सी और ग्रुप डी, तो उनकी सारी नोटिस आपको देखने को मिल सकती है। तो दोस्तों ड्राइवर की नोटिस तो जारी की जा चुकी है, अब Stenographer की कब तक जारी हो सकती है, ग्रुप सी की कब तक जारी हो सकती है, इन सब पे दोस्तों हम इस वीडियो में चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले हम दोस्तों ड्राइवर की देख लेते हैं कि क्या तिथि है। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं पब्लिक नोटिस 6 फरवरी का है और यहाँ पे जो स्टेज सेकंड होगा आपका ड्राइवर का टेक्निकल ड्राइविंग टेस्ट होगा, ये बारह फरवरी बारह फरवरी संडे को दोस्तों ये कंडक्ट कराया जाएगा। तो इसका जो है आपका छः दिन पहले आपको बता दिया गया है कि आपका किस दिन होगा, मतलब आपका ये बारह फरवरी को हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों, क्योंकि दोस्तों इसमें आपका इस इसका सबसे पहले आपका ड्राइवर का ही एग्ज़ाम हुआ था, ड्राइवर के एग्ज़ाम होने के बाद आपका Stenographer का एग्ज़ाम हुआ था। तो इसके बाद अब आपका Stenographer का एग्ज़ाम जो स्टेनोग्राफी टेस्ट है और टाइपिंग टेस्ट है वो होगा। तो दोस्तों वो कब तक हो सकता है? तो दोस्तों अगर ये बारह फरवरी को हो रहा है तो उसके बाद पंद्रह फरवरी के अंदर ही आपका Stenographer का जो आ, आपका Stenographer का जो टाइपिंग टेस्ट होगा, स्टेनो, स्टेनोग्राफी टेस्ट होगा, वो पंद्रह फरवरी तक होने की संभावना है। उसके बाद दोस्तों अगर हम बात कर लेते हैं ग्रुप सी का कब तक होगा, तो ग्रुप सी की अगर बात करते हैं दोस्तों तो बीस से पहले बीस से पहले आपका सत्रह अठारह तक आपका जो है सोलह मतलब सत्रह अठारह तक लगभग आपका ग्रुप सी का भी जो टाइपिंग टेस्ट है वो करवा लिया जाएगा। अगर ग्रुप डी की बात करते हैं दोस्तों तो मैंने एक वीडियो बना रखा है उसका भी, तो उसकी अगर दोस्तों बात करते हैं तो बीस इक्कीस तक जो है उसकी भी संभावना है कि उसका भी मेंस करा लिया जाए। तो दोस्तों ये जो डेट है वो आपकी अब सिलसिला तो चालू हो ही गया है दोस्तों, तो अब जल्द बहुत जल्द ही आपको Stenographer का जो नोटिस है वो भी देखने को मिलेगा और ग्रुप सी का और ग्रुप डी का भी नोटिस आपको देखने को जल्दी ही मिलेगा। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आप लोगों की तैयारी बहुत ही बेहतरीन तरीके से चल रही होगी मुख्य परीक्षा के लिए। तो दोस्तों आप अपनी टाइप जो अगर आपकी टाइपिंग है, स्टेनोग्राफी टेस्ट है, तो आप अच्छे से उसको प्रैक्टिस करते रहिए, टाइम दीजिए इसको। और अगर आप आपका इस टाइपिंग आपका ग्रुप सी का है उसकी भी प्रैक्टिस कीजिए और अपने टाइम मैक्स में अपना टाइम आप बढ़ा दीजिए। अगर आप पाँच घंटे कर रहे थे तो सात घंटे करिए, तो आप टाइपिंग स्पीड भी अपनी बढ़ाइए, आप टाइपिंग का समय दीजिए। उसके बाद दोस्तों अगर मैं मेंस की बात कर लेता हूँ ग्रुप डी की, तो उसमें दोस्तों भी आपको तैयारी अपनी जारी रखनी है। और साथ में दोस्तों मेरे कम्युनिटी में दोस्तों मैं क्वेश्चन अपलोड करता रहता हूँ, उसमें चाहे वो जी के जी एस के जो क्वेश्चंस होते हैं और आपके करंट अफेयर्स के क्वेश्चंस होते हैं, तो आप कम्युनिटी पे जाकर उनको भी सॉल्व करते रहिए। आपको काफ़ी बेनिफिट होगा दोस्तों, क्योंकि ये प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन उसमें रहते हैं, बिना किसी फीस के रहते हैं, आप आसानी से जाके उन क्वेश्चन को सॉल्व कर, कर सकते हैं। तो दोस्तों ये महत्वपूर्ण जानकारी मुझे आप लोगों के साथ शेयर करनी थी। तो हो सकता है दोस्तों आज आपको एक और नोटिस देखने को मिल जाए।
तो जो कि आपका Stenographer का हो सकता है। इसलिए दोस्तों आप, क्योंकि दोस्तों फरवरी में इसको सारे जो एग्ज़ाम हैं फरवरी में इनको पूरा कंप्लीट करा ही देना है, क्योंकि दोस्तों आप अभी देख ही रहे होंगे कि जो S S C C G L का है और सी एच एस एल का है उसकी डेट आ चुकी है, क्योंकि पूरा मार्च तो दोस्तों उन्हीं एग्ज़ाम में चला जा रहा है। तो फरवरी में दोस्तों ये पूरा इन लोगों को कंप्लीट करा करा ही लेना है अपना जो स्टेज सेकेंड है। तो दोस्तों ये महत्वपूर्ण सूचना दोस्तों मुझे आप लोगों के साथ शेयर करनी थी। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा, अगर पसंद आया होगा तो लाइक करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।